बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel Conceptual Lectures। आज के हमारा Topic 9.3 Convection। Convection कैसे होती है? ये basically second mode of transfer of heat है। फर्स्ट मोड हमने पढ़ा था कंडक्शन, जो कि सॉलिड्स में होता था, जिसमें मॉलिक्यूल्स की वाइब्रेशन के ज़रिए हीट ट्रांसफ़र होती थी। अब ये सेकंड मोड है, इसमें हीट ट्रांसफ़र कैसे होती है, इसको स्टडी करने के लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। जिस तरह एक गैस बैलून है, ये ऊपर एयर में जाता है, तो अब ये ऊपर को मूव क्यों करता है? इसका रीज़न ये है कि इसके अंदर हॉट एयर फील्ड होती है, वो हॉट एयर की वजह से ये ऊपर को मूव करता है। अब हॉट एयर का क्या रीज़न है कि उसकी डेंसिटी कम होती है, लो डेंसिटी, तो इसकी लो डेंसिटी की वजह से ये ऊपर को मूव करता है। तो इससे हमें क्या ऑब्जर्वेशन मिलती है कि जिसकी डेंसिटी कम होती है वो ऊपर की तरफ मूव करती है और जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होती है वो नीचे की तरफ मूव करती है। हाई डेंसिटी वो नीचे मूव करेगी और जिसकी डेंसिटी कम होगी वो ऊपर मूव करेगी। अब कंडक्शन में हीट ट्रांसफ़र करने के लिए मॉलिक्यूल्स की वाइब्रेशन थी और वो सॉलिड्स में हो रहा था, लेकिन लिक्विड्स और गैसेस में आप लोगों को पता है मॉलिक्यूल्स जो हैं दूर दूर होते हैं। अब वो मॉलिक्यूल्स दूर होते हैं, उनकी वाइब्रेशन की वजह से हीट ट्रांसफ़र नहीं होती। वो जो है उसमें जो हीट ट्रांसफ़र करने के लिए बेसिकली मॉलिक्यूल्स खुद मूव करते हैं उसमें। अब जैसे ये एयर है, एयर में क्या होती हैं, डिफरेंट गैसेस होती हैं। अब हर गैस की डिफरेंट डेंसिटी होती है, कुछ गैस है की हैवी डेंसिटी होती है और कुछ गैसेस की लाइट डेंसिटी होती है। इसी तरह जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी वो नीचे को मूव करेगी और जिसकी डेंसिटी कम होगी वो ऊपर को मूव करेगी। तो इस तरह एयर में डिफरेंट गैसेस की डिफरेंट डेंसिटीज की वजह से डिफरेंट लेयर्स बन जाती हैं। जिसकी डेंसिटी कम है वो नीचे और जिसकी डेंसिटी कम है वो ऊपर और जिसकी डेंसिटी ज़्यादा है वो नीचे। तो इस तरह से एयर में डिफरेंट डेंसिटीज की गैसेस होती हैं। तो इस डिफरेंस ऑफ डेंसिटीज की वजह से जो हीट का ट्रांसफ़र होगा वो बेसिकली Convection है। अब होता क्या है एक्चुअली में, फॉर एग्जांपल ये एक एरिया है और यहाँ पे ये कोई भी एरिया है और यहाँ पे हम हीट प्रोवाइड करें, टेम्परेचर प्रोवाइड करें और यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो ज़्यादा है। अब ज़्यादा टेम्परेचर है तो यहाँ पे जो गैस है वो हीट अप हो जाएगी और उसकी डेंसिटी कम हो जाएगी। ये मॉलिक्यूल्स थे, इसकी इसके जब हीट अप होंगे तो मॉलिक्यूल्स जो हैं वो दूर दूर हो जाएंगे, ये मॉलिक्यूल्स दूर दूर हो जाएंगे और इसकी डेंसिटी कम हो जाएगी। अब डेंसिटी कम हो जाएगी तो ये ऊपर को मूव करेंगे और जिनकी डेंसिटी ज़्यादा होगी वो नीचे ही रहेंगे। तो इस तरह से जो हीट अप हो जाएंगे वो ऊपर को मूव करेंगे और जो कोल्ड एयर है वो नीचे ही रहेगी। तो अब ये जब ऊपर को सारी एयर हॉट होके मूव हो जाएगी तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो जाएगा, गैप। अब इस गैप को फिल करने के लिए यहाँ से कोल्ड एयर जो सी है वो इस जगह पे मूव करेगी, यहाँ से फिर दोबारा ये हीट अप होगी और ऊपर को मूव करेगी और फिर इस तरह से दोबारा से कोल्ड एयर जो सी है वो नीचे को। तो इस तरह से पूरा सर्कुलेशन ऑफ एयर या गैसेस हो जाती हैं। अब ये पूरा सर्कुलेशन की वजह से जो सी ये पूरा एरिया ये हीट अप हो जाएगा और इसमें हीट ट्रांसफर हो जाएगी। अब इसमें आपको पता है कि एक्चुअल गैस की मूवमेंट है, तो इसी तरह से इसी वजह से इसके डेफिनेशन बनेगी कि transfer of heat due to actual movement of molecules is called convection. इसमें हीट ट्रांसफर में एक्चुअल मूवमेंट हो रही है, हमें नजर आ रहा है कि गैस जो सी है वो ऊपर को मूव कर रही है। जैसे आप स्मोक की एग्जांपल ले लें, स्मोक आपको नजर आता है ऊपर को मूव करता हुआ, वो हॉट होता है, उसकी भी डेंसिटी कम होती है इसलिए वो ऊपर को मूव करता है। तो इस तरह से एक्चुअल मूवमेंट हमें क्लियरली नजर आती है। तो ये जो एक्चुअल मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स की वजह से जो हीट ट्रांसफर हो रही है इसको हम Convection कहते हैं। ये बेसिकली लिक्विड्स और गैसेस में होता है। होता क्या है, जिस जहाँ पे हम हॉट होगी, हॉट एयर होगी वो या हॉट गैसेस होंगी वो ऊपर को मूव कर जाएंगे ड्यू टू लो डेंसिटी। अब ऊपर को मूव कर जाएंगे और ये गैप फिल करने के लिए यहाँ से कोल्ड एयर आएगी जिसकी डेंसिटी ज़्यादा होगी और इस तरह से ये एक पूरा सर्कल कायम हो जाएगा। अब ये सर्कुलेशन ऑफ एयर की वजह से हीट ट्रांसफर होगी, इसको हम सिंपली Convection कहते हैं कि the mode of transfer of heat due to actual movement of molecules. अब ये किसमें होता है, लिक्विड्स और गैसेस में, दोनों में होता है। इसके बाद वो बता रहे हैं कि Convection Current किस तरह बनता है। अब अगर हम लिक्विड्स की बात करें या गैसेस की बात करें, उसमें ये एक फ्लो हो एक प्रोड्यूस हो जाता है, फ्लो क्रिएट हो जाता है। जिस तरह ये हाई डेंसिटी वाली ऊपर को मूव करी और लो डेंसिटी वाली नीचे को, इस तरह से जो एक सर्कल कायम हुआ है, ये जो फ्लो कायम हुआ है, इसको हम बेसिकली कह देते हैं Convection Current. जिस तरह से करंट में मूवमेंट होती है, इसी तरह से इसमें भी जो एयर की मूवमेंट है इसको भी हम कह देते हैं कि Convection Current. इसके बाद आ जाते हैं इसके यूजेस।
अब Convection Current मैंने आपको बताया जो कि क्या है, एक एयर का फ्लो है या एयर की सर्कुलेशन है due to difference of densities. मैंने आपको बताया जो कम डेंसिटी होगी वो ऊपर को मूव होगी और जिसकी ज़्यादा डेंसिटी होगी वो नीचे को। ये डिफरेंस ऑफ डेंसिटीज की वजह से एक Convection Current प्रोड्यूस हो जाता है और एयर फ्लो करती है, तो इसको हम Convection Current कहते हैं। इसका हम यूज़ इस तरह करते हैं कि हम अपने घरों में या दफातर को अ, सर्दियों में गर्म करने के लिए हीटर जो यूज़ करते हैं उसमें ये यूज़ है कि जैसे कोल हीटर है या इलेक्ट्रिक हीटर है, उसमें जो एयर मूव कर रही होती है हॉट एयर और पूरा रूम जो हॉट कर देती है, हीट अप हो जाता है। वो किस लिए होता है? वो बेसिकली Convection Current की वजह से होता है। तो हीटर से एक हीटर्स में इनका यूज़ है। इसके अलावा सेंट्रल हाउसिंग हीटिंग सिस्टम में भी इसका यूज़ है, सेंट्रल हीटिंग सिस्टम्स में भी। और नेक्स्ट ये कि जो डे टू डे हमारा टेम्परेचर चेंज हो रहा है, टेम्परेचर की वेरिएशंस आ रही हैं, जैसे कभी सर्दी आ जाती है, कभी गर्मी आ जाती है, डिफरेंट एरियाज पे डिफरेंट, अ, मौसम होता है, तो ये बेसिकली ये भी इसी वजह से होता है, Convection ऑफ करंट की वजह से। जो हॉट विंड है वो ऊपर को फ्लो कर जाती है, कोल्ड विंड है वो नीचे को आ जाती है। तो ये कोल्ड विंड और हॉट विंड के फ्लो की वजह से जो टेम्परेचर में वेरिएशंस आती है वो भी basically use of Convection Current है। इसके बाद हमारा जो सी ब्रीज और लैंड ब्रीज चलती है वो भी इसका ही एक एग्जाम्पल है Convection Current की, कि जो सी ब्रीज और लैंड ब्रीज कैसे फ्लो करती हैं। सी ब्रीज जो सी है वो सी से लैंड की तरफ मूव करती है और लैंड ब्रीज जो सी है वो लैंड से सी की तरफ मूव करती है। अब ये, अ, डे और नाइट का फिनोमिना ये हम नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे। आज के टॉपिक में हमारा यही था कि यूज ऑफ Convection Current जो कि हीटर्स में, अ, ड्यू टू Convection Current की वजह से रूम्स और ऑफिसेज हीट होते हैं, सेंट्रल हाउसिंग हीटिंग सिस्टम में ये यूज़ होता है और डे टू डे जो टेम्परेचर वेरिएशंस आ रही होती हैं उसमें भी ये यूज़ होता है, इस, अ, जैसे हमारे पास लैंड ब्रीज और सी ब्रीज हैं। तो बेसिकली ये movement of air due to या फिर डिफरेंस ऑफ डेंसिटीज की वजह से जो एयर के Convection Current प्रोड्यू-, अ, प्रोड्यूस हो जाता है। अ, डिफरेंस ऑफ डेंसिटीज की वजह से जो एयर फ्लो कर रही होती है, इस वजह से, अ, जो हमारे पास एयर का फ्लो और मूवमेंट कायम हो जाती है और हीट ट्रांसफर होती है। बेसिकली ये Convection Current है। ये लिक्विड्स और गैसेस भी होते हैं due to actual movement of molecules. तो ये छोटा सा हमारे पास टॉपिक था। अ, अ, अगर पसंद है ये वीडियो तो kindly subscribe my channel and like my video. Thank you so much.